बिग बॉस ओटीटी सीजन टू में जाते ही एलविश यादो का चला जादू हैश्टेग एलविश रूलिंग बिग बॉस ओटीटी हुआ ट्रेंड दो लाक से जादा ट्विट कर फैंस ने मचाया तबाही तो फिर चलिया आपको बताते हैं कि कैसे एलविश यादो बन गए हैं सेंसेशन योटीवर ने मचा दिया हैं ऐसा तहलका जिसके बाद बिग बॉस के बड़े बड़े कंटेश्टेंट एलविश के सामने छोटे नसर आ रहे हैं तो इस वीडियो को कीजिए मैकसिमाम लाइक और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए देख तमाशा ट हैं हलाकि आपको बता दे एलविश यादो ने जब से ही घर में कदम रखा हैं एलविश ने तबाही मचा दी हैं कॉंट्रोवर्सी क्रियेट करने का तो छोड़ी हर एक दिन नया कॉंटेंट एलविश के तरफ से मिल रहा हैं जिसके बाद सबसे पहले लड़ाई अविनाश के साथ देखने को मिली थी और उसके बाद से ही लोग एलविश के जम कर सपोर्ट में आ रहे हैं वो लोग जो एलविश को सपोर्ट नहीं भी कर रहे थे अब एलविश को इस तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं कि एलविश के नाम पे लाखों में ट्विट्स किये जा रहे हैं और Elvis ruling in Big Boss पर हो रहे हैं जम कर ट्वेट यहाँ पर कुछ रियक्शन है जो आप देख सकते हूं कि किस तरीके से Elvis यादव ने system hang कर दिया है Big Boss OTT गाई की उसने लिखा One Man Army Elvis यादव Elvis यादव ruling Big Boss OTT we want Fukra as a captain Elvis यादव और Fukra इंसान हाला कि Big Boss के घर में एक दोस्त बनके रह रहे हैं और इनकी दोस्ती की लोग जहां पर जम कर तारीफ कर रहे हैं तो दूसरी तरफ Elvis यादव की रवईय की हर तरफ तारीफ हो रही है क्योंकि Elvis के पहले घर में उतनी controversy देखने को नहीं मिल रही थी और Elvis आते ही पुजा भठ हो अविनाश हो या फिर बेबी का सबसे बड़े बड़े पंगे ले लिए हैं फिलहाल के लिए आप बताना कमेंट बॉक्स में कि आप किस Big Boss कंटिस्टेंट को कर रहे हो सपोर्ट लिखेगा जरूर अपना opinion कमेंट बॉक्स में और इसी तरीके की वीड को सबस्क्राइब